नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी साथियों का xmart study पर। साथियों, आज की इस क्लास में Modi Sarkar 3.0 के क्वेश्चन आंसर को देखेंगे। नरेंद्र मोदी से रिलेटेड वो सारे महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स और जीके के क्वेश्चंस देखेंगे आज की इस क्लास में, जो कि आपसे पेपर में पूछे जाएंगे। तो ये क्लास आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, सभी एग्जाम्स में क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। तो आज का ये क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट और ट्रेंडिंग होने वाला है, तो आपको आज का ये क्लास जो है वो कंप्लीट देख लेना है। तो चलिए शुरू करते हैं और आज की क्लास का पहला क्वेश्चन ये है। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और क्लास अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करना। तो पहला क्वेश्चन है, वर्ष 2024 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के शपथ ग्रहण में कितने देशों के शीर्ष नेता शामिल हुए हैं? तो देखिए, वर्ष 2024 के या फिर वर्ष 2024 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जो शपथ समारोह था उसमें कुल कितने देशों के शीर्ष नेताओं ने भाग लिया? तो देखिए, यहाँ आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सात देशों के। अब उन नेताओं के नाम भी आपको यहाँ बता देते हैं। सातों में से एक तो श्रीलंका के राष्ट्रपति थे रानिल विक्रमसिंघे, दूसरे मालदीव के राष्ट्रपति थे डॉक्टर मोहम्मद मुइज्जू, तीसरे साथियों सेशल्स के उपराष्ट्रपति शामिल हुए जिनका नाम था अहमद अफीक, चौथे बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शामिल हुई शेख हसीना, पांचवें मॉरिशस के प्रधानमंत्री थे प्रविंद कुमार जुगनुथ, छठे नेपाल के प्रधानमंत्री शामिल हुए जिनका नाम है पुष्प कमल दहल प्रचंड। इसके अलावा भूटान के प्रधानमंत्री भी शामिल हुए और इनका नाम है सेरिंग टोबगे। ठीक है, याद रखना। अगला वर्ष 2024 में नरेंद्र मोदी लगातार कितने भी बार भारत के प्रधानमंत्री बने? सिंपल सा क्वेश्चन है, तो याद रखिए तीसरी बार। ठीक है, पहली बार 2014 में, दूसरी बार 2019 में और अभी तीसरी बार 2024 में। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, नरेंद्र मोदी ने लगातार तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ किस तिथि को ली? तो देखिए करेक्ट आएगा 9 जून 2024 को। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2024 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी ने कुल कितने सीटें जीती? तो भाई वर्ष 2024 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी ने कुल कितने सीटें जीती? तो 240, याद रखना। आगे देखिए अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2024 के लोकसभा चुनाव में एनडीए ने कुल कितने सीटें जीती? तो एनडीए एनडीए ने कुल मिलाकर साथियों दो सौ दो सौ बानबे सीट के साथ जो है अपनी सरकार बनाई इस बार, याद रखना। अगला क्वेश्चन है, नरेंद्र मोदी प्रथम बार भारत के प्रधानमंत्री कब बने थे? तो देखिए नरेंद्र मोदी प्रथम बार भारत के प्रधानमंत्री 2014 में बने थे, तो ऑप्शन नंबर भी करेक्ट होगा 2014, याद रखना। नरेंद्र मोदी भारत के कितनवें प्रधानमंत्री बने हैं? तो देखिए नरेंद्र मोदी भारत के चौदहवें प्रधानमंत्री बने हैं। ठीक है, और अगर आपको गणना की दृष्टि से पूछे तो याद रखिए गणना की दृष्टि से ये सोलहवें प्रधानमंत्री बने हैं, ये भी आपको याद रखना है।
आगे देखिए, वर्ष 2024 लोकसभा चुनाव में नरेंद्र मोदी जी ने कहां से लोकसभा चुनाव जीता? तो भाई देखिए करेक्ट आएगा वाराणसी से साथियों, ऑप्शन नंबर डी वाराणसी। अगला क्वेश्चन है, नरेंद्र मोदी ने गुजरात के मुख्यमंत्री के रूप रूप में कब से कब तक कार्य किया? तो नरेंद्र मोदी गुजरात के पहली बार मुख्यमंत्री 2001 में बने थे 2014 तक। तो करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर ए 2001 से 2014 तक इन्होंने 13 वर्ष तक गुजरात के मुख्यमंत्री के रूप में कार्य किया। नरेंद्र मोदी का पूरा नाम क्या है? तो देखिए नरेंद्र मोदी का पूरा नाम है Narendra Damodar Das Modi, option number C. अगला, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जन्म कब हुआ था? तो साथियों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जन्म हुआ था 17 सितंबर 1950 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा चुनाव 2024 के नतीजे किस तिथि को जारी हुए? तो देखिए लोकसभा चुनाव 2024 के जो नतीजे हैं वो 4 जून 2024 को जारी हुए, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। नरेंद्र मोदी पहली बार गुजरात के मुख्यमंत्री कब बने थे? तो साथियों याद रखना, नरेंद्र मोदी पहली बार गुजरात के मुख्यमंत्री 7 अक्टूबर 2001 को बने थे। देखिए आज का ये क्लास बिल्कुल सुपर फास्ट है, बहुत ही कम समय में आप सारे क्वेश्चंस को पढ़ लोगे। नरेंद्र मोदी भारतीय जनता पार्टी में किस वर्ष शामिल हुए थे? तो नरेंद्र मोदी जो हैं वो बीजेपी में कब शामिल हुए थे? तो याद रखिए 1987 में। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2024 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री पद की शपथ किसने दिलवाई? तो करेक्ट आएगा द्रौपदी मुर्मू ने, जो कि वर्तमान में भारत की राष्ट्रपति हैं। नरेंद्र मोदी दूसरी बार भारत के प्रधानमंत्री किस वर्ष बने थे? तो करेक्ट आएगा 2019 में। चलिए तो आगे देखते हैं, सबसे लंबे समय तक प्रधानमंत्री के रूप में कार्य करने वाले गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री कौन बन गए? तो यहाँ आपका करेक्ट आएगा नरेंद्र मोदी। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में भारत के राष्ट्रपति कौन है? तो देखिए वर्तमान में भारत के राष्ट्रपति कौन है? तो Draupadi Murmu ji, option number D. Next है, 2024 के लोकसभा चुनाव में किस पार्टी ने सबसे अधिक सीट जीती? तो करेक्ट आएगा बीजेपी ने, यानी option number A Bharatiya Janata party ने सबसे अधिक 240, उसके बाद कांग्रेस ने 99, समाजवादी पार्टी ने 37, याद रखना। आगे देखिए 2024 में कौन सी भी लोकसभा चुनाव संपन्न हुई? तो भाई करेक्ट आंसर होगा 18वीं लोकसभा चुनाव, ऑप्शन नंबर बी। आगे देखिए, भारत में सबसे लंबे समय तक प्रधानमंत्री रहने वाले व्यक्ति कौन है? तो याद रखिएगा भारत में सबसे लंबे समय तक प्रधानमंत्री रहने वाले व्यक्ति हैं Pandit Jawaharlal Nehru ji, option number B. देखिए बतौर पीएम जवाहरलाल नेहरू जी का कार्यकाल जो है वो 16 साल दो सौ छियासी दिन का था। उसके बाद दूसरा सबसे अधिक दिन तक कार्यकाल रहा है किसका? तो याद रखिए इंदिरा गांधी जी का, कितना? तो 15 साल तीन सौ पचास दिनों का, याद रखना। भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? तो देखिए भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे Pandit Jawaharlal Nehru ji, option number A right होगा। नेक्स्ट है, भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन थी? तो साथियों करेक्ट होगा option number C Indira Gandhi.
आगे देखिए, नरेंद्र मोदी के जीवन पर बनी फिल्म पीएम नरेंद्र मोदी में किसने प्रधानमंत्री मोदी का किरदार निभाया है? तो करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर सी विवेक ओबेरॉय ने। आगे देखिए, नरेंद्र मोदी लोकसभा चुनाव में किस निर्वाचन क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करते हैं? तो भाई राइट होगा ऑप्शन नंबर बी वाराणसी का। आगे देखिए, नरेंद्र मोदी को किस वर्ष प्रथम लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो राइट होगा ऑप्शन नंबर डी 2022 में। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नीति आयोग का गठन किस वर्ष किया था? तो देखिए साथियों, करेक्ट आएगा 1 जनवरी 2015 को। नेक्स्ट है, नरेंद्र मोदी ने निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक लिखी है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। ठीक है, एक है आपका प्रेम तीर्थ, इसके अलावा सोशल हार्मनी, इसके अलावा सामाजिक सम्राट, ये सभी जो पुस्तक हैं वो मोदी जी के द्वारा लिखी गई हैं। आगे देखिए, नरेंद्र मोदी ने निम्नलिखित में से कौन सी योजना शुरू नहीं की है? तो भाई मोदी जी ने मुद्रा बैंक योजना शुरू किया है, गरीब कल्याण योजना शुरू किया है, मेक इन इंडिया योजना भी शुरू किया है, लेकिन बालिका समृद्धि योजना ये शुरू नहीं किया है। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। आगे देखिएगा, किंगसुक नाग द्वारा लिखित नरेंद्र मोदी को समर्पित पुस्तक का नाम बताइए। तो देखिए ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, the Namo story a political life. ये जो पुस्तक है ये साथियों किसने लिखा है? तो किंगसुक नाग ने, ये भी याद रखना है। नेक्स्ट है, फोर्ब्स वर्ल्ड की सबसे शक्तिशाली लोगों की सूची 2018 में नरेंद्र मोदी की रैंक क्या थी? तो करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर बी नौवां रैंक। अगला है, विश्व के किस स्थान पर नरेंद्र मोदी की मोम की प्रतिमा का अनावरण एक संग्रहालय में किया गया था? तो करेक्ट आएगा लंदन में 2016 में। ये देखिए रियल फोटो है मोदी जी का और ये मोम की प्रतिमा है। ठीक है, आइए इसके बारे में बता दें तो 2016 में मोदी जी की एक मोम की प्रतिमा का लंदन के मैडम तुसाद वैक्स म्यूजियम में अनावरण किया गया था, याद रखना। मई 2019 में पीएम नरेंद्र मोदी द्वारा उड़ीसा को कितनी वित्तीय सहायता की घोषणा की गई थी, जिस वक्त उड़ीसा में साथियों भारी चक्रवात से नुकसान पहुंचा था? तो याद रखिए 1000 करोड़ का। Option number C. Narendra Modi का जन्म किस स्थान पर हुआ था? तो देखिए करेक्ट आएगा गुजरात के मेहसाणा जिले में, यानी करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है, वास्तविक कार्यकारी की कार्यकारी शक्ति किसमें निहित होती है? तो देखिए वास्तविक कार्यकारी शक्ति जो होती है वो प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में मंत्रिपरिषद की होती है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। भारत में सरकार का मुखिया कौन होता है? तो भाई याद रखिए करेक्ट आएगा प्रधानमंत्री, option number D. Narendra Modi का जन्म और पालन पोषण कहाँ हुआ था? तो करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर बी बडनगर में। अगला, नरेंद्र मोदी का राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से परिचय कब हुआ था, किस वर्ष की उम्र में? तो याद रखिएगा 8 वर्ष की उम्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 18 साल की उम्र में नरेंद्र मोदी की शादी किससे हुई थी? तो भाई इनका विवाह जो है वो जसोदाबेन मोदी के साथ हुआ था। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा।
आगे देखिए, नरेंद्र मोदी गुजरात में आरएसएस के पूर्णकालिक कार्यकर्ता कब बने? तो देखिए नरेंद्र मोदी गुजरात में आरएसएस के पूर्णकालिक कार्यकर्ता 1971 में बने थे, याद रखना। 1971 में नरेंद्र मोदी को कुछ समय के लिए तिहाड़ जेल में क्यों रखा गया था? तो देखिए यहाँ आपका करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर ए, अहिंसक विरोध में शामिल होने के लिए। अगला क्वेश्चन है, गुजरात में आपातकाल के दौरान नरेंद्र मोदी को किस पद पर नियुक्त किया गया था? तो देखिए करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर बी, गुजरात लोक संघर्ष समिति के महासचिव के रूप में। अगला 1990 में आडवाणी की राम रथ यात्रा के आयोजन में नरेंद्र मोदी ने क्या भूमिका निभाई थी? तो राइट आएगा ऑप्शन नंबर सी, उन्होंने यात्रा के आयोजन में मदद की थी। नरेंद्र मोदी ने 2007 में अपनी 101 पन्नों की पुस्तिका कर्मयोग में क्या लिखा था? तो राइट आएगा ऑप्शन नंबर डी, मैल ढोने की प्रथा और इसके महत्व पर विचार किया था उन्होंने। अगला है 2014 के लोकसभा चुनाव से पहले नरेंद्र मोदी को किस वर्ष प्रधानमंत्री पद के लिए भाजपा का उम्मीदवार नामित किया गया था? तो करेक्ट आएगा वर्ष 2013 में। अगला क्वेश्चन है 2014 के लोकसभा चुनाव के लिए भाजपा के प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार के रूप में नरेंद्र मोदी की उम्मीदवारी पर किसने विरोध व्यक्त किया था? तो करेक्ट आएगा option number A, Lal Krishna Advani ने। 2019 के आम चुनाव में नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री पद के लिए भाजपा का उम्मीदवार कब नामित किया गया था? तो देखिए करेक्ट आंसर होगा अक्टूबर 2018 में। अगला क्वेश्चन है 2019 के आम चुनाव से पहले मोदी द्वारा शुरू किया गया भाजपा का अभियान नारा क्या था? तो करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर बी, मैं भी चौकीदार। अगला क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर की स्वायत्तता को लेकर मोदी प्रशासन ने क्या बड़ा कदम उठाया था? तो करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर बी, इसने अनुच्छेद 370 को निरस्त कर दिया और जम्मू कश्मीर राज्य का दर्जा रद्द कर दिया था। अगला है, प्रधानमंत्री के रूप में मोदी के कार्यकाल के दौरान कुछ दक्षिणपंथी समूहों ने किस विवादास्पद अवधारणा के खिलाफ अभियान चलाया था? तो करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर सी, लव जिहाद पर। साथियों आज की इस क्लास में बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे नरेंद्र मोदी जी से रिलेटेड और ये क्लास जो है बिल्कुल सुपर फास्ट तरीके से मैंने आपको करवाया है। अब ये क्वेश्चंस कैसे थे, आपको आज का क्लास कैसा लगा है आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए, और अगर क्लास पसंद आया है तो अपने सभी दोस्तों तक जरूर शेयर करिए, वीडियो को एक लाइक कर देना और नए साथी जितने भी हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।